देखिए यहाँ पे मैंने क्या लिखा, भौगोलिक कारण, भारत का विस्तार और विविधता। भारत में विभिन्न प्रकार के लोग हैं। विभिन्न प्रकार के लोग हम कैसे कह सकते हैं, कुछ लोग भाषाई हैं, कुछ लोग धार्मिक हैं, ठीक है। तो इन दोनों को मिलाकर कुछ शेड्यूल ट्राइब के हैं, ठीक है, कुछ शेड्यूल कास्ट के हैं, विभिन्न प्रकार के। हर मतलब आपको विश्व में, पूरे वर्ल्ड में जो जो देखने को मिलेगा वो आपको एक हिंदुस्तान में देखने को मिल जाएगा। एक बात बोलते हैं कि भाई अगर आपको पूरा विश्व घूमना है तो आप पहले अच्छी तरह हिंदुस्तान को घूम लीजिए। जो भारत को पूरा अच्छी तरह घूम लेगा वो कई धर्मों को जान जाएगा, विश्व के किस धर्म में कैसी मान्यता है, क्या क्या है। और भारत का जो भौगोलिक जो कारण है वो भी एक प्रकार से महत्वपूर्ण रोल अदा करता है भारत के संविधान को विस्तृत करने में। कैसे, देखिए आज़ादी के समय पे जितने स्टेट हमारे आज हैं और यूटीज हैं, क्या वो सब हमारे पास थी? नहीं, ठीक है। कुछ ऐसी चीज़ें थी जो पहले यूटी के तौर पर, जैसे सिक्किम हो गया, गोवा हो गया, ठीक है, सब क्या था, ये पहले यूटी के तौर पर हमारे को मिली थी, ठीक है, हमारे जो देश है उसमें शामिल हुई थी, लेकिन बाद में धीरे धीरे करके इनको पूर्ण राज्य का दर्जा दे दिया गया। तो उसी कारण से बोलते हैं कि भौगोलिक कारण महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज भी क्या पता कोई स्टेट ऐसा हो या फिर कोई ऐसी यूनियन टेरिटरी उसको एक्सेप्ट कर ली जाए, ठीक है, क्योंकि लड़ाई चलती रहती है। मान लीजिए कल को पाकिस्तान पर धावा बोल दिया, पाकिस्तान से लड़ाई हो गई और पाकिस्तान को हमने जीत लिया, तो क्या होगा भाई, पाकिस्तान का हिस्सा किसका बन गया, फिर हिंदुस्तान का बन जाएगा ना। और हिंदुस्तान का हिस्सा बनने के बाद क्या होगा कि एक भौगोलिक कारण जो आएगा वो सामने आएगा, भाई चेंजेस आएंगे कुछ, ठीक है। चेंजेस आने का मतलब क्या है, फिर वो यूटी बनेगा, यूटी बनेगा उसको स्टेट बनाएंगे, उसमें डिफरेंट टाइप के स्टेट डालेंगे, ठीक। तो भौगोलिक कारण है। और ऐसे ही क्या भारत का विस्तार, विस्तार जो बढ़ता है, भारत को बढ़ा भी सकते हो आप, कम नहीं कर सकते, बढ़ा जितना बढ़ सकते हो। और भारत की विविधता जो मैं आपको बता चुका हूँ। सेकंड इसमें आता है आपका ऐतिहासिक। अब इसके उदाहरण के रूप में हम भारत शासन अधिनियम 1935 के प्रभाव को देख सकते हैं, ठीक है। ऐतिहासिक में जो 1935 का जो एक्ट है हम इसको देख सकते हैं, इसको उदाहरण के तौर पे। कैसे, देखिए जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बन रहा था तो हमारा देश किस पे चल रहा था, वो चल रहा था 1935 का जो अधिनियम था उस पर, यानी कि 1935 के एक्ट पे चल रहा था। और कॉन्स्टिट्यूशन बनने के बाद 1949 में जब कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली द्वारा उसे एक्सेप्ट कर लिया गया, उसके बाद भी 1950 तक, कब तक, 26 जनवरी, ठीक है, 26 जनवरी 1950 तक ज्यादातर जो 1935 के जो आर्टिकल थे उन्हीं पे हमारा, ठीक है, जो संविधान है या फिर जो कार्य है वो चलता रहा संविधान का। और सबसे बड़ी बात, हम सब ये जानते हैं कि सॉरी विभिन्न प्रकार के डिफरेंट कंट्रीज के तकरीबन 60 देशों के संविधान को पढ़ने के बाद हमारा संविधान बनाया गया, ठीक है। उनसे जरूरत की चीजें थी वो ले ली गई, कॉपी पेस्ट बोलते हैं ना बच्चे, सर कॉपी पेस्ट किया गया। साथ में जो 1935 का एक्ट था, सबसे ज्यादा यानी कि 70% से अधिक हिस्सा जो लिया गया है वो 1935 के एक्ट से लिया गया भारतीय संविधान में। और 1935 का जो एक्ट बनाया गया उसमें बनाने का हाथ किसका था? इंडियंस का था, सीधी बात है, ठीक, क्योंकि इंडियंस अपनी सहूलियत के हिसाब से बनाएंगे। हाँ, उस टाइम ब्रिटिश थे, लेकिन फिर भी जो उसमें महत्वपूर्ण रोल अदा किया था बनाने में वो किसने किया था? हमारे इंडियंस ने। तो ये आपका सेकंड हो गया ऐतिहासिक। अगला देखते हैं इसमें थर्ड, इसमें मैं कह सकता हूं जम्मू एंड कश्मीर को छोड़कर केंद्र और राज्यों के लिए एकल संविधान, केंद्र और राज्यों के लिए एकल संविधान। अब देखिए जम्मू कश्मीर तो आप लोग हालांकि जानते हो जम्मू कश्मीर में क्या चेंजेस हैं, कैसे हैं, ठीक है, उनका एक अपना अलग फ्लैग है, अलग कॉन्स्टिट्यूशन है। वहाँ तो अब डिमांड भी हो रही है कि सर सुप्रीम कोर्ट भी उनका अलग होना चाहिए, तो अलग अलग बात है। तो अभी जम्मू कश्मीर को हमने अलग कर दिया, ठीक है, वो तो आप धारा 370 क्या है वो सब अलग चीज़ है, वो बाद में पढ़ेंगे हम लोग। तो जम्मू एंड कश्मीर को छोड़ दें तो उनको छोड़ करके केंद्र और राज्य यानी सेंटर और स्टेट, ठीक है, सेंटर और स्टेट के लिए एक ही संविधान है। आपने कभी ऐसा सुना है कि यूपी, बिहार, एमपी, हिमाचल, ठीक है, और महाराष्ट्र, ये सब जो अलग अलग स्टेट हैं जिनके मैंने नाम लिए, इन सब में अपना अलग संविधान हो। आपने कभी ऐसा सुना है? यूपी वाला बोले भाई ऐसा है मेरे यहाँ के जो रूल है वो अलग रहेंगे, ठीक है, मैं अपने यहाँ पे संवैधानिक अधिकार यानी या फिर फंडामेंटल राइट जो है, जो हमें मिलते हैं कहाँ से कहाँ तक, 12 से 35 तक, बोले मैं नहीं दूंगा, मैं केवल 12 से 24 दूंगा, मेरे बस की तो इतना देना है, ऐसा कह सकता है वो? या फिर बिहार उठ करके बोले कि भाई ऐसा है, क्या कहते हैं, जो डीपीएसपी है आपका, ठीक है, डीपीएसपी मेरे बस की वो लागू करना नहीं, मैं नहीं करूँगा, ठीक है, और संविधान में मैं उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा, ऐसा हो सकता है? नहीं, क्योंकि संविधान जो बनाया उस पूरे देश को देख करके बनाया गया है, देश के लोगों को देख करके बनाया गया है, और केंद्र और राज्य दोनों को मिलकर के ही एक साथ एक ही संविधान को मानना है, एक ही संविधान को फॉलो करना है। वैसा नहीं कि अपनी मर्जी से कोई अलग संविधान, हाँ अपने लोगों के जरूरत के अनुसार, अपने राज्य के लोगों की जरूरत के अनुसार वो एक पॉलिसी बना सकते हैं, लेकिन उस पॉलिसी से किसी भी प्रकार से किसी भी व्यक्ति के जो मौलिक अधिकार हैं या फिर जो संवैधानिक अधिकार है उनका हनन नहीं होना चाहिए, या संविधान के मूल ढांचे से किसी प्रकार की कोई छेड़छाड़ नहीं होनी चाहिए, तब वो कोई लॉ या कोई कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की बात कर सकते हैं। और कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट की बात वो कर भी नहीं सकते क्योंकि खास तौर पे वो जो होता है वो कहाँ होता है, पार्लियामेंट में, ठीक है। अब यह पार्लियामेंट को हम बाद में डिस्कस करेंगे, पहले यहीं पर आ जाते हैं वापस। तो केंद्र और राज्यों का एकल संविधान, ये भी हमारे भारतीय संविधान को विस्तृत करने में एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगला इसमें पॉइंट देखते हैं हम लोग, संविधान सभा में कानून विशेषज्ञों का प्रभुत्व। ठीक, संविधान सभा में कानून विशेषज्ञों का प्रभुत्व। देखिए, हमारा जो संविधान बना उसमें चाहते तो भाई जो आदमी चाहे उठ के आ जाता है ऐसा भी कर लेते हो कि भाई ठीक है ये मेरा चाचा है, मेरा भांजा है, ये फूफा का है, ये उसका है, ठीक है, रिलेटिव को उठा कर ले लेते हैं। लेकिन क्या ऐसा हुआ? नहीं। संविधान सभा में ज़्यादातर लोग जो थे वो कानून के विशेषज्ञ थे, ठीक है, खास तौर पे वो कानून जानते थे। अब वो चाहे पंडित जवाहरलाल नेहरू हों, महात्मा गांधी, खैर महात्मा गांधी तो थे ही नहीं कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में, उनका नाम मैंने नहीं लूँगा, लेकिन वो भी कानून के विशेषज्ञ तो थे ही, ठीक है। उसके बाद आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हो गए और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद हो गए, ये सब ऐसे लोग थे जिन्होंने कानून में एक अच्छी खासी विशेषज्ञता हासिल की हुई थी, ठीक। और इसी का वजह से हमारे जो संविधान बना उसे कह सकते हैं कानून के तौर पे वो अधिक अच्छा बना। कैसे? अब एक बात सोचिए, हम लोग बोलते हैं भाई हमारा जो संविधान है वो थोड़ा हल्का संविधान है, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे सजा का जो प्रावधान है वो ठीक नहीं है या फिर कुछ कमियां हैं, तो उस प्रकार को अगर देखते हुए बात करें तो ऐसा हम नहीं कह सकते। क्यों? सोचिए, एक अमीर बंदा एक गरीब बंदा है, ठीक है। मान लीजिए अगर अमीर बंदे ने कोई कानून तोड़ दिया, ठीक है, या फिर किसी का मर्डर कर दिया, या फिर बहुत तेज स्पीड में गाड़ी चलाता हुआ जा रहा है, चलाता हुआ जा रहा है और चढ़ा दिया किसी के ऊपर गाड़ी को, ठीक है, और गरीब बंदे को फंसा दिया। अगर गरीबों की सुनवाई कम होती, ठीक है, फिर तो अमीर तो भाई रहते और गरीब ही जेल में रहते, क्योंकि सुनवाई नहीं होनी थी भाई, ठीक है। संविधान में सबको अधिकार दिया गया अपनी बात रखने का, भले कंप्लेंट कोई भी कैसे भी कर रहा हो वो अलग बात है, लेकिन संविधान के अनुसार हर कोई अपनी बात रख सकता है। अब मान लीजिए कोई आदमी बहुत गरीब है, उसके पास वकील करने के पैसे नहीं है, तो संविधान क्या कहता है कि आप अपना केस खुद से लड़ लो, आपको इतना भी ज्ञान नहीं कि आप खुद से लड़ सको, तो सरकार आपको मुफ्त में वकील करवाएगी। मचाओ जितना उत्पाद मचाना है, मना कौन कर रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से है। तो संविधान सभा में कानून के विशेषज्ञ थे, तो ये कानून के विशेषज्ञ जो प्रभुत्व वहाँ था, ठीक है, तो उसकी वजह से भी हमारा संविधान जो बना एक बहुत ही अच्छा कानूनी तौर पर माना गया बना हुआ, ठीक। अब हम इसमें डिस्कस करेंगे कि भारत के संविधान को किन किन स्रोतों से लिया गया है, ठीक है। विभिन्न स्रोतों से विहित। देखिए, अभी मैंने आप लोगों को बताया कि संविधान का अधिकांश भाग यानी कि मैक्सिमम जो पार्ट लिया गया वो कहाँ से लिया गया, ठीक है, 1935 का जो एक्ट था, इस एक्ट से कॉन्स्टिट्यूशन का मैक्सिमम पार्ट लिया गया, मैक्सिमम पार्ट यहाँ से लिया गया। संविधान का जो दार्शनिक भाग है, देखिए 1935 का जो एक्ट है, इसमें इसको जो बनाने का काम किया गया वो किसने किया, वो भी इंडियंस ने किया। हालांकि यहाँ पर इंडियंस उतनी तादाद में मौजूद नहीं थे जितना जो रियल संविधान हमारा बना उसमें मौजूद थे, ठीक। लेकिन साथ ही साथ जैसे मैंने आपको बताया था कि कम से कम 60 देशों का संविधान छानने के बाद, ठीक है, हमारे संविधान को लिखने के लिए तकरीबन 60 देशों का संविधान छाना गया, पढ़ा गया, समझा गया, उसमें देखा गया भाई क्या क्या हो सकता है, क्या क्या होना चाहिए, क्या ज़रूरी है, क्या नहीं ज़रूरी है, ठीक है। और अगर कोई चीज़ ज़रूरी है तो उसको किस रूप में हमारे लिए ज़रूरी बनाया जा सकता है, ये भी देखा गया, ठीक है। और देखिए, एक अवधारणा चलती है, अक्सर लोग कहते हैं कि जो भारत का संविधान बना वो कॉपी पेस्ट कर दिया गया पूरा, ठीक है, हालांकि एक बात बोली जाती है, लेकिन इसको आप पूर्ण रूप से सत्य नहीं कह सकते, क्योंकि केवल एक भारत का संविधान नहीं है ऐसा, विभिन्न प्रकार के जो देश है। अब मान लीजिए नेपाल में 2015 में संविधान बना नेपाल का, तो क्या उन लोगों ने कोई संविधान जो बनाया वो क्या अपने आप से लिख दिया? नहीं, उन्होंने भी बाकी देशों का संविधान पढ़ा, समझा, उसके हिसाब से बनाया, ठीक है। तो जो भी देश संविधान बना रहा है वो दूसरे देशों के अधिकारों को, संविधान को, वहीं कानून व्यवस्था को देखता है, समझता है, और उसके बाद देखता है कि हमारी भौगोलिक, राजनीतिक, दार्शनिक, ठीक है, आर्थिक स्थितियाँ कैसी हैं और क्या ज़रूरत है उनमें बदलाव की, तो उसके अनुसार संविधान बनाया जाता है। तो 60 देशों का संविधान छानने के बाद संविधान बनाया गया। अब इन देशों में कुछ प्रमुख ऐसे हैं जिनको मैं बताने जा रहा हूँ आपको, ठीक, उनको देख लेते हैं। देखिए, संविधान का जो दार्शनिक भाग है, ठीक है, संविधान का दार्शनिक भाग, संविधान का दार्शनिक भाग, इसमें क्या है आपका? मौलिक अधिकार और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत। मौलिक अधिकार, इनको हम क्या बोलते हैं, शॉर्टकट में बोलेंगे तो इनको फंडामेंटल राइट्स, ठीक। और साथ में बात करूं तो राज्य के नीति निर्देशक तत्व और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, यानी कि DPSP short form बोलते हैं इनको, directive principle states and policies, ठीक है। तो संविधान का जो दार्शनिक भाग है जिसमें मौलिक अधिकार आपके आते हैं, फंडामेंटल राइट्स, और राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत DPSP, directive principles of states and policies, ठीक है। ये कहाँ से लिए गए? ये हमारे मूल रूप से लिए गए अमेरिका और आयरलैंड से। और इन बात को ध्यान रखिएगा, ये जो मैं आपको स्रोत बता रहा हूँ, जो स्रोत जहाँ जहाँ से लिया गया है, ठीक है, संविधान का क्या क्या भाग लिया गया है, उनको आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद में एक लिस्ट भी मैं आपको बना कर दूंगा, प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक, वो अलग से कराऊंगा, इस चैप्टर में नहीं कराऊंगा उसको, ठीक है। तो उसमें आपको शेड्यूल की जो लिस्ट होंगी वो पढ़ाऊंगा, ठीक है, कि आपकी कौन कौन शेड्यूल हैं और कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हो गए, और आपका जो कहाँ कहाँ से कौन कौन सा भाग संविधान का लिया गया, वो सब उसमें आपको एक लिस्ट बना के दूंगा, ठीक है, उसको भी आप अच्छे से समझ लीजिएगा। तो संविधान का जो दार्शनिक भाग है, दार्शनिक भाग में हमारा क्या क्या आएगा? मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट्स और DPSP, directive principle state and policies आएंगे। वो लिया गया हमारा अमेरिका और आयरलैंड से, ठीक है, वहाँ से चीज़ें ली गई हैं। अब इसके बाद आता है राजनीतिक भाग जो है, देखिए राजनीतिक भाग लिया गया है संघीय सरकार का सिद्धांत, कार्यपालिका, ठीक है, यहाँ पे लिख सकते हैं संघीय सरकार का भाग, अभी संघीय सरकार का सिद्धांत, कार्यपालिका, विधायिका, ठीक है, बल्कि इसको हम ऐसे कहते हैं विधायिका के संबंध, राजनीतिक भाग में हम देखें क्या, एक तो संघीय सरकार का सिद्धांत कि हमारी जो गवर्नमेंट होगी वो सेंट्रल जो गवर्नमेंट बनेगी हमारी, ठीक है। हालांकि सेंट्रल गवर्नमेंट कहाँ है, यूएसए में भी है, लेकिन हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के पार्ट क्या होंगे, उनके भाग कैसे होंगे, ठीक है, क्या उनके प्रावधान होंगे, तो इन सबको हम कह सकते हैं राजनीतिक भाग। तो इसमें हमने बात की संघीय सरकार का सिद्धांत, उसकी कार्यपालिका क्या होगी, उसमें कार्य किस प्रकार से होंगे, विधायिका के संबंध कैसे होंगे, तो इन सबको हमने कहाँ से एडॉप्ट किया, इनका अधिकांश हिस्सा जो लिया गया वो लिया गया ब्रिटेन से, ठीक है। राजनीतिक भाग में संघीय सरकार का सिद्धांत, कार्यपालिका, विधायिका के संबंध, ये सब कहाँ से लिए गए, ये ब्रिटेन के संविधान, वहाँ संविधान तो है नहीं, लेकिन जो ब्रिटेन के रूल एंड रेगुलेशन, वहाँ का जो पार्लियामेंट्री सिस्टम है, वहाँ से सब कुछ हमने कॉपी किया। अब सोचिए कि वहाँ संविधान है नहीं, फिर भी हमने वहाँ से चीज़ ली है, ठीक है। तो कैसे कह सकते हैं कि भाई संविधान जहाँ है हमने संविधान में कॉपी की है पूरी तरह से, तो ऐसा नहीं है। अब संविधान के अन्य प्रावधान, अगर संविधान के अन्य प्रावधान की बात करता हूँ, संविधान के अन्य प्रावधानों में आएगा आपका क्या, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, USSR, और USSR को अब क्या बोलते हैं हम, रूस, लिख देता हूँ मैं, अब इसको हम बोलते हैं रूस, फ्रांस, दक्षिण अफ्रीका, जापान आदि, ठीक है। मैंने आपको कौन कौन सा बता दिया इससे पहले, ब्रिटेन बताया, सॉरी हाँ ब्रिटेन बता दिया आपको मैंने बता दिया अमेरिका, आयरलैंड बता दिया, ठीक है। इनको हटा करके संविधान के जो अन्य प्रावधान लिए गए हैं वो कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, जर्मनी, USSR जिसको अब क्या बोलते हैं हम लोग, रूस, फ्रांस, साउथ अफ्रीका और जापान से लिए गए हैं, ठीक है। इन सब देशों से भी हमारे कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो लिए गए हैं, ठीक है। और देखिए मैं अभी आपको इनकी लिस्ट जो है वो प्रोवाइड नहीं कर रहा, नहीं बता रहा, वो उनको मैं अलग से प्रोवाइड कराऊंगा, तो आपके लिए अच्छा रहेगा, सेपरेट आपको मिल जाएगा। यहाँ मैं आपको क्वेश्चन छोड़ रहा हूँ कि जर्मनी से क्या लिया गया है, ठीक है। जर्मनी से हमने कौन सी चीज़ अडॉप्ट की है संविधान में, तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए। यानी कि कठोर और जो लचीला है उसका समन्वय क्या है। देखिए हमारा जो भारतीय संविधान है, ठीक, ना तो वो अधिक कठोर है और ना तो वो अधिक लचीला है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं लिखता हूँ ना और ना, ये लीजिए, ना तो अधिक कठोर है ना ही अधिक लचीला है। हमारे संविधान में बदलाव आसानी से किया भी जा सकता है और नहीं भी किया जा सकता। ऐसे नहीं कि बहुत एक लंबा प्रोसेस होगा, एक प्रक्रिया चलेगी तभी जाकर कोई बदलाव आएगा, या फिर एकदम कोई भी ऐसा उठाया आके बोला भाई बदलाव करना है और कर डाला बदलाव, ऐसा भी नहीं हो सकता। तो ज़रूरत के हिसाब से कठोर और लचीला बनाया गया है, ठीक। अगर कठोर लचीला जरूरत के हिसाब से ना बनाया जाता तब स्थिति कैसी होती? तब ऐसा होता कि भाई कुछ प्रावधान ऐसे होते जिनको करने की जरूरत थी, लेकिन अधिक कठोर होने की वजह से उनमें बदलाव होना संभव नहीं हो पाता, कुछ ना कुछ अड़चन आ जाती। और कभी कभी ऐसा होता कि बदलाव करने की जरूरत नहीं होती, ठीक है, लेकिन फिर भी इंसान ज़बरदस्ती उसमें बदलाव करता है, ठीक है बदलाव कर दो फटाफट से, ऐसे ऐसे चीज़ें बन जानी चाहिए। तो क्या होता, कहीं ना कहीं स्थिति बिगड़ सकती थी। तो इन सब बातों को ध्यान में रखा गया। अब देखिए इनको समझ लेते कैसे। कुछ उपबंधों को संसद में विशेष बहुमत से संशोधित किया जा सकता है। अब देखो जो बात करी ना हमने कि विशेष बहुमत क्या है, विशेष बहुमत से यहाँ क्या बात कर रहे हैं, संशोधन की बात। विशेष बहुमत से संशोधित कर रहे हैं, यानी कि अमेंडमेंट करना, ठीक है, विशेष बहुमत से हम लोग अमेंडमेंट कर रहे हैं। तो इसमें कैसे कह सकते हैं हम लोग, देखिए दोनों सदनों में, अब दोनों सदन हमारे कौन कौन से हो गए, एक सदन हमारा हो गया rajya sabha और एक सदन हमारा हो गया lok sabha, ठीक है। इसको हम एक बार चीज भी बोलते हैं अपर हाउस और लोअर हाउस, ऐसा भी इनको हम बोलते हैं। तो rajya sabha और lok sabha को मिलाकर हमारे दो सदन बनेंगे। तो दोनों सदनों में उपस्थित और मतदान, ठीक है, उपस्थित और मतदान में भाग लेने वाले सदस्यों का उपस्थित, एक तो उपस्थित होना चाहिए दोनों सदनों के सदस्य, और मतदान में भाग लेने वाले होंगे, ठीक है, वाले सदस्यों का 2/3 बहुमत और प्रत्येक सदन में कुल सदस्यों का बहुमत जो कि 50% से अधिक होना चाहिए, ठीक। यहाँ पे क्या, उपस्थित और मतदान में भाग लेने वाले, ठीक है, उनका कितना, 2/3, 2/3 सपोर्ट होना चाहिए, 2/3 वोटिंग होनी चाहिए, तभी विशेष बहुमत हम कह सकते हैं, ठीक, इसके बिना नहीं होगा। और प्रत्येक सदन में जो कुल सदस्य होंगे, मान लीजिए lok sabha में 100 सदस्य होंगे तो इनका 50% तो होना ही चाहिए, और rajya sabha में अगर 70 हुए मान लीजिए तो इनका 35, 50% 35 हुआ ना इनका, तो इनका भी 50% हो गया एक प्रकार से, होना ही चाहिए, ठीक है। इसके बिना तो आप भूल जाइए कि विशेष बहुमत आप संशोधित कर सकते हैं, विशेष बहुमत द्वारा संशोधित कर सकते हैं। विशेष बहुमत को संशोधित करने के लिए, किसी भी संशोधन को पास करने के लिए विशेष बहुमत द्वारा ये कंडीशन होनी चाहिए कि lok sabha और rajya sabha में उपस्थित जो मतदान में भाग ले रहे हैं उनके द्वारा 2/3 बहुमत से संकल्प पारित होना चाहिए, ठीक है। और जो भी हाउस है उसमें कम से कम 50% उपस्थिति होनी चाहिए सदस्यों की। अब इसके बाद दूसरा पहलू देख लेते हैं इसका, एक और आता है इसमें। देखिए कुछ अन्य प्रावधानों को हम कह सकते हैं कि संसद के विशेष बहुमत और कुल राज्यों के आधे से अधिक राज्यों के अनुमोदन से ही संशोधित किया जा सकता है। हम यहाँ क्या बात कर रहे हैं कि कुछ अन्य प्रावधानों की बात कर रहे हैं। इसमें क्या होगा कि विशेष बहुमत तो होगा ही होगा, विशेष बहुमत, साथ ही कुल राज्यों के आधे से अधिक, कुल राज्यों के आधे से अधिक, ठीक है, कुल राज्यों के आधे से अधिक राज्यों के अनुमोदन से ही संशोधित किया सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि कुछ राज्य ने उठा के पास करवा दिया तो हो गया, नहीं, कुल राज्य जो होंगे उनके आधे से अधिक राज्य उसको एक्सेप्ट करेंगे कि हाँ भाई ये चीज़ होनी चाहिए, तभी संशोधित किया जा सकता है। और साथ में विशेष बहुमत तो होना ही होना चाहिए, ठीक है, तब संविधान हमारा संशोधित किया जा सकता है। अब इसके अलावा कुछ और प्रावधान भी दिए गए संशोधन के, वो भी देख लेते हैं। देखिए ये दो कंडीशन मैंने बताई, इसमें क्या हुआ कि हम संविधान के कठोरतम की बात कर सकते हैं। भाई कठोर हमारा इतना हो सकता है कि अगर मान लीजिए कोई छेड़छाड़ करना चाह रहा है संविधान से, तो क्या है ना, तो अगर उसको विशेष बहुमत नहीं मिला तो छेड़छाड़ नहीं कर सकता वो, कठोरता होगी ना ये। आधे राज्यों में से राज्य जो होंगे उनके आधे राज्यों का बहुमत उसे नहीं मिला कि भाई आधे राज्य संकल्प पारित करवा रहे हैं, ये नहीं मिला तो क्या होगा? सिंपल सी बात है भाई, संविधान में जो संशोधन करना चाहते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट चाहते हैं, वो नहीं होगा अमेंडमेंट, ठीक। अब इसके अलावा अगर हम बात करें तो कुछ प्रावधान आम विधायी प्रक्रिया के तहत संसद में सामान्य बहुमत के माध्यम से ही संशोधित किए जा सकते हैं, ठीक है। अभी तक जो ये जो मैं बता रहा था आपको विशेष बहुमत, ये विशेष बहुमत आपका आता है 368 आर्टिकल जो है संविधान का, ठीक है, अनुच्छेद 368 के अकॉर्डिंग आता है, ठीक है, ये प्रावधान है। अब जो आम विधायी की जो प्रक्रिया उसमें क्या होगा, बस विशेष बहुमत की जगह पर उसको जो आम बहुमत हम बोलते हैं ना, उसको हम क्या कर देते हैं, जहाँ पर 2/3 था, 2/3 मतलब 2/3 था ना, 2/3 था, उसको हम 1/3 कर देते हैं, 1/3 कर देते हैं कि 1/3 बहुमत से पास होगा तो भी चलेगा, तो भी पास हो जाएगा आपका, ठीक है, अमेंडमेंट। तो इस प्रकार से। और ये वाला जो होगा ना आपका, जो आम होगा, मतलब संविधान का जो प्रक्रिया होगा, ठीक है, जब सामान्य बहुमत को हम कह सकते हैं, जो सामान्य बहुमत होगा इसमें आर्टिकल 368, ठीक है, ये मान्य नहीं होगा। आर्टिकल 368 के अकॉर्डिंग इसको हम नहीं कह सकते। आर्टिकल 368 के अंदर हम वही बात करेंगे, इसमें विशेष बहुमत हो और कुल राज्यों के आधे से अधिक या फिर मतदान में जो हाउस भाग ले, lok sabha rajya sabha, उनमें उपस्थित सदस्यों के जो 50% से अधिक लोग उपस्थित होंगे वो होना चाहिए, ठीक है, ऐसे कंडीशन होनी चाहिए, तब आपका एक संशोधन हो सकता है। तो इसको हम बोल सकते हैं कि अधिक कठोर वाली प्रक्रिया आपकी ये है और लचीले वाली प्रक्रिया आपकी ये है, जहाँ पर आपने जो भी संविधान में उपस्थित हैं, जो भी उपस्थित हैं, ठीक है, उनका 1/3 बहुमत से पास हो जावे तो भी आपका कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट पास माना जाएगा, ठीक है, और इसको हम 368 के अंतर्गत नहीं मानते। अगला वो देखते हैं इसमें। देखिए, भारत का संविधान है वो संघीय सरकार की स्थापना करता है, ठीक। हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो एक संघीय सरकार, यूनियन गवर्नमेंट की स्थापना करता है, ठीक है। इसमें संघ के सभी आम लक्षण विद्यमान रहेंगे, ठीक है, संघ के सभी आम लक्षण इसमें विद्यमान रहेंगे। और वो कैसे होंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे एग्जाम्पल करो, मान लीजिए कि दो सरकार, अब आप सोचेंगे सर ये दो सरकार क्यों? भाई देखिए, दो सरकार का प्रावधान कैसे है, ऐसा नहीं है कि सेंट्रल गवर्नमेंट में दो सरकार होंगी, भाई वहाँ तो संभव नहीं है कि दो सरकार वहाँ हो सकें, लेकिन सेंटर और स्टेट मिला करके दो सरकार हम मान सकते हैं, ठीक है। तो उस प्रकार से है। शक्तियों का विभाजन, अगला क्या है इसमें, शक्तियों का विभाजन। अब हर उस पे मतलब भाई देखिए राज्य भी हैं, ठीक है, अगर हम यहाँ शक्तियों के विभाजन की बात करें तो राज्य भी हैं यहाँ पर और यूटीज भी हैं और सेंट्रल गवर्नमेंट भी है, तो सबके पास अपने अलग अलग अधिकार हैं, ठीक है। राज्य को कुछ शक्तियाँ दी गई हैं जिसमें राज्य अपने नियम कानून बना सकते हैं, स्टेट अपने नियम कानून बना सकता है। सेंट्रल यूनियन को दी गई है कुछ पावर, यूनियन अपने नियम कानून बना सकता है। यूनियन के नियम कानून पूरे देश में लागू हो सकते हैं, ठीक है। और यूनियन कुछ ऐसे दिए गए हैं शक्तियां जिसमें यूनियन और स्टेट दोनों मिलकर बना सकते हैं, ठीक है। इनको हम क्या क्या बोलते हैं, एक को बोलते हैं हम स्टेट लिस्ट, एक को बोलते हैं यूनियन लिस्ट, और एक को बोलते हैं क्या, समवर्ती सूची, ठीक है। तो इस प्रकार से तीन लिस्ट, और ये तीन लिस्ट हम बाद में पढ़ेंगे क्योंकि यहाँ पे इनको पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये तीन जो लिस्ट होंगी उनको हम अलग से पढ़ेंगे स्पेशल, जब मैं आपको लिस्ट बनवाऊंगा ना उसी में पढ़ लेंगे हम उनको, ठीक है। तो दो सरकार होंगी, शक्तियों का विभाजन अलग अलग किया गया है। ऐसे नहीं कोई किसी की शक्ति के ऊपर हावी हो रहा है कि नहीं मैं सेंटर तो मेरी ही चलेगी, नहीं, स्टेट गवर्नमेंट के अपने राइट्स हैं, स्टेट गवर्नमेंट अपने काम कर सकती है। जैसे कि चलता है ना पेट्रोल पे, भाई पेट्रोल पे मान लीजिए दिल्ली में अलग रेट है, ठीक है, दिल्ली, महाराष्ट्र, हरियाणा, यूपी, ठीक, वेस्ट बंगाल, तो सब में कहीं, अब देखिए कहीं पे क्या है, कहीं पे लिक्वर बैन है, शराब उत्पादन जो शराब कहीं पे बैन है, दिल्ली में शराब खूब चल रही दबा के, बिहार में शराब बैन हो गई, तो अभी थोड़ी बोलेंगे सेंट्रल गवर्नमेंट वाले कि भाई बिहार में बैन हो गई तो इसका मतलब क्या पूरे हिंदुस्तान में बैन कर दो, नहीं भैया ऐसा तो नहीं है प्रावधान, ठीक। तो सबकी अलग पावर है अपनी, हर कोई अपने सेंटर में स्टेट में अलग अलग काम कर सकता है। लिखित संविधान, ठीक है, एक और इसका क्या पॉइंट आता है मेन कि लिखित संविधान है, और मैं इसको यहाँ लिख देता हूँ लिखित संविधान। और देखिए लिखित संविधान और अलिखित संविधान मैं आपको अच्छी तरह पढ़ा चुका हूँ कि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है, नॉन रिटन कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है। तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में आंसर बताइए कि रिटन कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ का है और नॉन रिटन कॉन्स्टिट्यूशन कहाँ का है, ठीक है, ये आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए। इसके बाद इसमें हम देखते हैं संविधान की सर्वोच्चता। संविधान की सर्वोच्चता। अब देखिए ये जो पॉइंट है ये एक अच्छा पॉइंट है। पहले समझते हैं संविधान की सर्वोच्चता है कैसे, ठीक है, सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन क्यों है, कैसे है। देखिए हमारे देश में कोई भी एक आम नागरिक, ठीक है, उसको वही अधिकार प्राप्त हैं जो देश के किसी सीनियर सिटीजन को मान लीजिए, किसी रईस आदमी को मान लीजिए, किसी गरीब आदमी को मान लीजिए, किसी पीएम को मान लीजिए, किसी सीएम को मान लीजिए, ठीक है। ऐसा तो नहीं है ना कि आप राह पे चल रहे हैं, चलते चलते किसी ने आपको पकड़ा और पिंजरे में बंद कर दिया कि भाई आप रास्ते पे नहीं चल सकते, ऐसा है नहीं है भाई, ठीक है। उसके लिए आपके पास अलग से राइट है कि आपको कोई बंद नहीं कर सकता। तो इस प्रकार से क्या है, हमारे देश में कोई अपनी मनमानी नहीं कर सकता। मान लीजिए कोई राजनीतिक पार्टी आ गई, ठीक है, और मैं राजनीतिक पार्टी में किसी का नाम नहीं लूँगा क्योंकि अच्छा नहीं लगता मैं किसी को कोई सोचे मैं बदनाम कर रहा हूँ, ये वो सब नहीं है यहाँ पे। तो हम ऐसा बात करते हैं इसमें सत्ता दल और विपक्षी दल, ठीक है। हमेशा आप सत्ता दल में आप कोई सा भी दल समझ लीजिए, वो आपकी मर्जी है जिसको आप पसंद करते हो। मान लीजिए कोई भी सत्ता दल है जो सरकार सत्ता में आ गई, ठीक है, और वो आ करके अपनी मर्जी सारे काम करने लग जाए, ठीक, कि नहीं पब्लिक ऐसा नहीं करेगी, पब्लिक ये खाएगी, पब्लिक वो खाएगी, तो क्या है, मर्जी थोड़ी है।
भाई आपका खाना पीना रहना आपके ऊपर है, आप जहाँ चाहे रहो, ठीक है। आप सरकार से क्वेश्चन पूछ सकते हो, संविधान ने आपको अधिकार दिया है, मतलब आप सुप्रीम कोर्ट जाकर क्वेश्चन पूछो, ठीक है, आप डायरेक्ट क्वेश्चन पूछो गवर्नमेंट से, आप मत पूछो, आपको जो करना आपकी मर्जी है। तो यहाँ पर क्या है, संविधान की सर्वोच्चता, संविधान सबसे सर्वोच्च है। संविधान के तहत अगर गलती करेगा प्राइम मिनिस्टर भी, ठीक है, तो उसको भी सजा का प्रावधान है। अगर गलती करेगा प्रेसिडेंट भी तो उनको भी सजा का प्रावधान है। आप बोलेंगे सर सब प्रेसिडेंट को सजा ही नहीं होती, उनको जो हटाने का जो प्रोसीजर है वही सजा का प्रावधान है, ठीक। संविधान की जो सर्वोच्चता है वही प्रावधान करता है हर चीज का, ठीक है। हमारे देश में ऐसा नहीं कि प्रेसिडेंट सर्वोच्च है, भाई माना प्रेसिडेंट हिंदुस्तान का पहला नागरिक है, लेकिन सर्वोच्च संविधान है। हिंदुस्तान में कुछ भी चलेगा, भारत देश में कुछ भी चलेगा तो वो क्या होगा, संविधान। संविधान के अनुसार ही सारा कार्य चलेगा, संविधान से अलग कोई कुछ नहीं कर सकता, ठीक। और संविधान में जो भी अधिकार दिए गए हैं, क्या वो मौलिक अधिकार हो या राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत हो, ठीक है, सिटीजनशिप हो आपकी, कुछ भी हो, वो सब किसके अनुसार दिए गए हैं, वो सब आपको दिए गए हैं संविधान के और नागरिकता के अनुसार। आप एक नागरिक है, अगर इंडिया के आप नागरिक हैं तो यहाँ पर सर्वोच्चता मानी जाएगी किसकी, संविधान की, उससे ऊपर कोई भी नहीं है। अगला इसमें पॉइंट है संविधान की कठोरता, ठीक है, यहाँ मैं लिखता हूँ संविधान की कठोरता, ठीक है। अब देखिए संवैधानिक कठोरता मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले समझाया कि ना तो हमारा संविधान बहुत ज़्यादा लचीला है जिसमें परिवर्तन किए जा सकते हैं, ना ही कठोर है बहुत ज़्यादा। अब यहाँ जो कठोरता का बात आई है कि अगर आप समय और ज़रूरत के अनुसार अपने संविधान को ना बदल सको, ठीक है, तो इसका मतलब आपका संविधान कैसा है, बहुत ही कठोर है। लेकिन हमारे संविधान में समय और ज़रूरत के अनुसार संविधान में बदलाव किए जा सकते हैं, इसलिए हमारा संविधान अधिक कठोर नहीं है। और हमारे संविधान में एक और प्रावधान है कि संविधान की जो मूल ढांचा है, मूल आत्मा है, उसके साथ छेड़छाड़ नहीं की जा सकती। मान लीजिए कोई बोले उठ करके कि भाई जो मूल अधिकार है, फंडामेंटल राइट्स हैं, वो किसी काम के नहीं, इसको हटा दो। कोई सरकार आके ऐसे बोले कि अरे फंडामेंटल राइट्स किसी को नहीं मिलेंगे, जो है मैं ही हूँ, मैं ही करवाऊंगा सब कुछ, तो क्या होगा, यानी कि वो संविधान के मूल ढांचे छेड़छाड़ करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कोर एलिमेंट्स है उनसे छेड़छाड़ करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वहां पर संविधान हमारा कठोर रूप अपना लेता है कि नहीं, आप चेंजेस नहीं कर सकते, नहीं छेड़ सकते आप, ठीक है। या फिर कोई आकर कहे कि भाई प्रस्तावना आपकी गलत है, प्रस्तावना को नहीं होना चाहिए संविधान में, तो क्या है, आप यानी कि संविधान के जो मूल ढांचा है उसको वापस से परिवर्तित करने की कोशिश कर रहे हैं, उसको चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो संभव नहीं है, ठीक। तो संविधान इसलिए हमारा कठोर भी कहलाता है यहाँ पर। अब इसमें एक और आ जाएगा स्वतंत्र न्यायपालिका व द्विसदनीयता, ठीक है, स्वतंत्र न्यायपालिका एवं द्विसदनीयता, ठीक है। अब ये जो बात है स्वतंत्र न्यायपालिका की, देखिए हमारी जो न्यायपालिका है वो किसी भी बेस, किसी के ऊपर डिपेंड नहीं है, ठीक है, मतलब इंडिपेंडेंट काम करती है। उनके अपने खुद के रिक्रूटमेंट है भैया, वो स्टाफ खुद से रिक्रूट करेंगे ना, वो किसी राजनीतिक दबाव में काम करेंगी ना ही किसी के मोह में आके काम करेंगी, ठीक है। तो हमारी न्यायपालिका एकदम स्वतंत्र है, वो किसी राजनीतिक दबाव से बंधी हुई नहीं है, ठीक है, या फिर किसी चीज़ में उसको बांध के नहीं रखा गया है कि भाई नहीं आपको इसी दायरे में काम करना, आपको ऐसे काम करना, नहीं। तो स्वतंत्र न्यायपालिका एक डेमोक्रेटिक कंट्री के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, तो हमारे पास वो है, ठीक। और द्विसदनीयता यानी कि अपर हाउस और लोअर हाउस, ठीक है, यानी कि rajya sabha और lok sabha, ऐसी दो अवधारणा हमारे पास, ऐसी दो हाउस हमारे पास हैं, ठीक, यानी कि अगर एक चलन में नहीं तो दूसरा हमें चलन में रहेगा, ठीक है। तो इस सब बातों को अगर मिलाकर कहूँ तो हम कह सकते हैं कि एकात्मकता की ओर झुकाव के साथ संघीय व्यवस्था में हमारे पास ये सब चीज़ें मौजूद है। क्या, इसमें दो सरकारें हैं, यानी कि दो सरकारों की शक्ति है और शक्तियों का विभाजन है, लिखित संविधान है, संविधान ही सर्वोच्च है हमारे यहाँ पर, संविधान की कठोरता है, संविधान का लचीलापन है, स्वतंत्र न्यायपालिका और द्विसदनीयता है। तो ये सारे एलिमेंट्स मिल करके बनाते हैं क्या, हमारे संघीय व्यवस्था को बहुत मजबूत बनाते हैं, ठीक है। तो चलिए अगला टॉपिक डिस्कस करते हैं थोड़ी देर में।